बिशना के वार्ड नमबर 4 में चोरो ने एक घर के बाहर खड़ी कार के टायर चुराने की वारदात को अंजाम दिया है चोरो ने ये कार गत रात्री किया इस बारे में पुलिस को सूचित कर दिया गया है हम आपको बता दे कि बिशना इलाके में पिछले काफी समय से चोरो द्वारा चोरी की वारदातों को अंजाम दिया जा रहा है मगर पुलिस ने अभी तब चोरी की किसी भी मसले को हल करने में कामया भी नहीं पाई है इसको लेकर लोगों में पुलिस के फ्रती काफी रोश देखा जा रहा है बियर रपोर्ट, जेल के मीडिया, जमो ना मेरा सुशील सैनी है तो रात को गाड़ी जहां पे मैंने पार्क की थी तो सुबह हमें किसी के थुरू पता चलागी दोनों टायर जो हैं वो गाड़ी के अवेलेवल नहीं है उसके नीचे इंट पत्थर अबगारा लगाके चोरों ने दोनों टायर उडा ली है फर्स टाम गाड़ी वहार थी और फर्स टाइम ही जे सीन क्रियेट हो गया क्या उने प्लीज को सुचती है हाँ सुबह मैंने कंप्लेंड कर दी है प्लीज वाले आये थे चैक पुगारा करके गए है अब देखो क्या कहना चाहिए जिससे रोड के किनारे ही चोरी हो गई और है भी टॉन में ही यहीं आकि थोड़ा लोगों को थोड़ा वेर होना पड़ेगा अपनी चीजों की सुरोशा खुदी करने पड़ेगी कोई बरौसा नहीं है कब हो सकता कल को किसी आपकी गाड़ी ले जाए आई मेरे साथ हुआ है कल को गाड़ी ही ले जाए क्या कहसे है अब देखने लगा करते हैं चैक प्लीस ने चैक नहीं किया प्लीस अपनी चाहें नहीं किया क्या क्या सकते हैं अब जो होना था हो गया देखो मैं स्थी शर्मा कैमरमेन गोल्शन कमार के साथ तो इस वक्त खड़े हैं हम बिशना के बार नमबर चार में हम बता दें कि चोरों ने एक वर फिर बिशना में होने के सबूत दिये हैं और उन्होंने अपनी मजूदकी का इसास दिलाते हुए इस बार सरकी नारे खड़ी इस स्थीक से दिखाएं यह देखो दोनों साइड के जो टायर हैं जो दोनों उतार लिए हैं और जिसके नीचे पत्थर लगाकर बोरफु चक्र होगे क्योंकि विशना शेतर में जो चोरियों का सिरसला है वो पहले भी चलता रहा है और दो चार दिन के बक्वर के बाद फिर व क्योंकि इससे पहले भी जहां से थोड़ी दूर आगे जहां पर वो गारी लगी है सफेद मैं कहूंगा कैमरेमेन से वो दिखाए बहां पर एक गारी खरी थी लोड कैरियर उसको भी चोरों ने उडा लिया आज तक पतन चला जहां से 50 मिटर के दूरी पर अरजेश नागला नाम का लर्का है उसके भी लोड कैरियर चोरों ने चुरा ली थी आज तक उसका भी पतन चला और बितीरा फिर चोरों ने इस गारी को निशाना बनाया है और इसके दोनों टायर खोल के ले गे हैं हलांकि पलीस को सूचित कर दिया है पलीस मोके पर आई थी उन्होंने खा दें इसी गर से गाड़ी है और जहां खड़िया आप देख रहे हैं दोनों के टायर नहीं है चोरों ने इसकदर शेतर में आंतक मचाया हुआ है कि पलीस का उनको कंट्रोल करने का जो सपना है वो अधूरा ही रहता दिख रहा है चोरों के डर से लोगों में काफी दैश लोगों का मानना है कि प्लीस अपनी घस्त तेश करें ताकि चोरों की इस कारभाई को रोका जा सके चोरों को नामतों को रोका जा सके विशना से कैमरामें गुशनकुमार के साथ मैं सती शर्मा